अरसे बाद लोटी कॉंग्रेस में जशन की आधी कॉंग्रेस को मिला नया दिगज मुख्यमंतरी इस वक्त की आई बहुत बड़ी खबर बतादे राजस्थान के मुख्यमंतरी अशोक गहलोत की कांग्रेस अध्यच बनने की चर्चाओं के बीच सचिन पैलेट ने बड़ा वयान दिया है कोच्ची में मुख्यमंतरी बनने के सवाल पर सचिन पैलेट ने कहा कि पार्टी नित्रित्ट के फैसले का पालन करेंगे पार्टी जो भूमिका तैकरेगी उसे स्वीकार करेंगे सचिन पालट ने कहा कि कोंग्रेस में चुनाव कराने का साहस है कई राज्जों ने राहुल गाधी को अध्यच बनाने के लिए प्रस्ताव पारित किये हैं निर्डे राहुल गाधी को लेना है सीयम असोग गहलोत के सवाल पर सचिन पालट ने कहा कि हमें दो या तीन दिन इंतजार करना चाहिए नमांकन प्रक्रिया सुरू होने जा रही है कॉंग्रेस प्रवक्ता जेराम रमेस ने कहा कि चनौपूरी पारदरसिता से होंगे उलेख नहीं है कि सचिन पालट भारत जोडो यत्रा में शामिल होने के लिए कोची गए हैं आपको बता दे सीयम असोग गहलोत कॉंग्रेस अध्यच बनने की चर्चाओं के बीच बीते दिनों दिल्ली गए हैं शीयम गहलोत सोनिया गाधी समेत वरिष नेताओं से मुलाकात भी किये हैं वहीं राजस्थान के पूर्ब डिट्टी सीयम सचिन पालट ने कहा कि भारत जोडो यत्रा अडिंग होसलों के साथ आगे बढ़ रही है राहुल गाधी के साथ नेता और कारिकरता कॉंग्रेस की रीत नीत जन जन तक ले जा रहे हैं भारत जोडो यत्रा को अपार जन समर्थन मिल रहा है यहाँ इस बात का प्रमाड है कि कॉंग्रेस के प्रति देश का दिर्ध बिश्वास है सचिन पालट ने कहा कि देश की जनता आज महागाई से तरस्त है पीयम मोदी ने 2014 से पहले जो वादे किये थे उन्हें पूरा करना चाहिए देश की जनता बीजेपी से जनना चाहती है कि महागाई पर लगाम कब लगेगी और बेरोजगारों को रोजगार कब मिलेगा उलेखनी यहे कि भारत जडो यत्रा में सामिल होने की वज़ा से सचिन पालट बीते दिन बुद्धवार को कॉंग्रेस बिधायक दल की बैठक में सामिल नहीं हो पाए थे सीम अशो गहलोत ने कहा कि सोनिया गाधी और राहुल गाधी से अनुरोध करेंगे अनुरोध स्विकार करते हैं तो नमांकन दाखिल करेंगे शियम गहलोत ने कहा कि वे चाहते हैं कि राहुल गाधी कॉंग्रेस के आध्यच्छ बने कॉंग्रेस कारी करता भी यही चाहते हैं